हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk Channel में स्वागत है। यह वीडियो देखने के बाद आप बहुत सिंपली रे डायग्राम ड्रॉ कर सकेंगे Spherical Lens के। सबसे पहले इसके रूल और स्ट्रक्चर के बारे में आपको बताते हैं। इस चैप्टर में दो तरह के लेंस की बात की गई है, Convex Lens और Concave Lens। Convex Lens वो वाला लेंस होता है जो कि बीच में से मोटा होता है, किनारों से ये पतला होता है। अगर उसको पकड़ के देखें तो सेंटर से ये मोटा होगा। और जबकि Concave Lens जो होगा वह सेंटर से पतला होगा और किनारों पर ये मोटा होता है। और यह दो स्फेयर ऑब्जेक्ट से बना हुआ है। अगर ध्यान से देखें तो ये जो कर्व्ड सरफेस है, जो उभरा हुआ सरफेस है, ये सर्कल का पार्ट है, पूरा सर्कल बन रहा है यहाँ पर। इस तरह से इस कर्व्ड सरफेस को, इस कर्व सरफेस को कंप्लीट करें तो यहाँ पर भी एक सर्कल बनेगा कुछ इस तरह से। और सेम यहाँ पर जो Concave Lens है, अगर ये भी कर्व्ड सरफेस कंप्लीट करें तो यहाँ पर भी एक सर्कल शेप बनती है और यहाँ पर भी एक सर्कल शेप बन रही है। अगर ये सर्कल ऑब्जेक्ट बन रहे हैं तो इस सर्कल का एक सेंटर होगा, यानी कि ये नियर अबाउट यहाँ पर हो सकता है, और इस सर्कल का भी एक सेंटर होगा। तो कह सकते हैं Concave Lens जो है उसके दो सेंटर हो गए। अगर यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ करूँ सेंटर में, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दी, यहाँ पर एक सेंटर हो गया, एक सेंटर नियर अबाउट यहाँ पर हो गया। इसी तरह से इन दो सर्कल के भी दो सेंटर हो गए, एक यहाँ पर हो गया, एक नियर अबाउट यहाँ पर होगा। अगर यहाँ पे लाइन ड्रॉ करते हैं तो दोनों के दो दो सेंटर हमें दिखाई दे रहे हैं। थोड़ा सिंपल देखें तो ये सर्कल जो हमने किए थे इसे हम कर देते हैं इरेज। और इस लेंस का जो बिल्कुल सेंटर वाला पॉइंट होता है, इस लेंस का ये जो पॉइंट होगा यहाँ पर, इसे हम बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। Concave Lens के सेंटर को और Convex Lens के भी सेंटर को ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं, जिसे ओ से डिनोट किया जाता है। तो यहाँ पर ये ऑप्टिकल सेंटर है, इसमें ये जो पॉइंट है इसका ऑप्टिकल सेंटर है। ऑप्टिकल सेंटर और ये वाला सेंटर बनाया था इसे बिल्कुल मिड वैल्यू पर, यानी कि यहाँ पर होता है प्रिंसिपल फोकस और ऑप्टिकल सेंटर। दो तरफ फिर होंगे प्रिंसिपल फोकस, जिसमें दो फोकस है।
इसी तरह पर ये ओ और ये वाला सेंटर था, इसके बिल्कुल मिड पॉइंट पर होगा, सेंटर में ऑप्टिक प्रिंसिपल फोकस। कहाँ कहाँ पर? ये वाला सेंटर और ओ के बीच में। अब इसको हमने बोला ऑप्टिकल सेंटर, इसको हम सेंटर बोल रहे हैं, इसको थोड़ा अलग नेम देना पड़ेगा। इसे कहा जाता है, दो फो-, प्रिंसिपल फोकस है तो इसको एफ वन का नाम देते हैं, इसको एफ टू लिख लेते हैं ताकि पहचान हो कि राइट तरफ कौन सा है, लेफ्ट तरफ कौन सा है। इसी तरह से इसको सेंटर नहीं लिखा जाता, इसे हम लिखते हैं टू एफ वन, क्योंकि ये जितना डिस्टेंस ओ से एफ तक का उसका डबल है, तो इसको टू एफ वन और इस वाले सेंटर को टू एफ टू। इसी तरह से इसको भी एफ वन एफ टू, ये वाला होगा टू एफ वन और ये डबल है तो ये टू एफ टू। और जो ये रेड लाइन है जिस पर ये सभी पॉइंट्स था उसे हम कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस कहा जाता है। जो ये वाली लाइन है, इसमें भी जो ये वाली लाइन है पूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसे कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। अगर यहाँ तक पॉइंट क्लियर हो गए तो अब हम बात करते हैं rules of formation of ray diagram. Image formation के लिए Spherical Lens के क्या रूल्स हैं। सबसे पहले Convex Lens की बात करते हैं। अगर कोई रे ऑफ लाइट इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन वह फोकस में से बाहर जाती है। जैसे अगर यहाँ से कोई रे ऑफ लाइट पैरेलल आएगी तो यहाँ पर आफ्टर रिफ्रैक्शन, क्योंकि लेंस है तो लाइट तो आर पार ही जाएगी, तो आफ्टर रिफ्रैक्शन यह फोकस में से बाहर जाएगी, कुछ इस तरह से। टोटल तीन रूल्स करेंगे हम, आपको केवल दो रूल्स की आवश्यकता पड़ेगी Image formation के लिए। तो फर्स्ट रूल आपको पता चल गया कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आए तो फोकस में से बाहर। सेकंड रूल इसका ये है कि अगर कोई ray of light optical centre से आती है तो वह सीधा आगे की तरफ बढ़ जाती है। आपको ड्रॉ करके दिखाते हैं, जैसे अगर कोई लाइन ऑप्टिकल सेंटर से आई तो सीधा आगे की तरफ चली जाएगी। ये इसका सेकंड रूल हो गया। अब थर्ड रूल की बात करते हैं। अगर कोई ray of light principal focus में से गुजरती है, प्रिंसिपल फोकस में से होती हुई लेंस में से पास होती है, तो वह आफ्टर रिफ्रैक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चली जाएगी। ठीक, ये थर्ड रूल है। प्रिंसिपल फोकस ही आई और आफ्टर रिफ्रैक्शन लेंस में से होती हुई प्रिंसिपल एक्सिस के यानी कि रेड लाइन जो है उसके पैरेलल हो गई। तो ये Convex Lens के तीन रूल हो गए हैं। आपको Image formation के लिए केवल दो रूल्स की ही आवश्यकता पड़ेगी। अब बात करते हैं Concave Lens की। अगर कोई ray of light principal axis के पैरेलल आती है तो यहाँ ये लाइन पैरेलल आई है प्रिंसिपल एक्सिस के, तो यह तो यह एफ वन से जाती हुई दिखाई देगी। तो एफ वन और उस लाइन को यहाँ से मिलाते हुए लाइन बढ़ा देंगे। इस तरफ हम डोटी लाइन ड्रॉ करेंगे और राइट साइड पे हम कंप्लीट लाइन ड्रॉ करेंगे। तो इससे क्लियर हो जाता है अगर कोई लाइन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है Concave Lens की तरफ तो वह एफ वन से जाती हुई आगे की तरफ बढ़ती हुई दिखाई देती है।
अगर कोई ray of light optical centre में से गुजरती है तो सीधा आगे की तरफ मूव हो जाती है। जैसा हमने Convex लेंस में किया था सेम वैसे ये लाइन ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी तो सीधा डायरेक्ट सामने की तरफ चली जाएगी। अब थर्ड रूल करते हैं, अगर कोई रे ऑफ लाइट एफ टू की तरफ जाती है, हमें दिखती है एफ टू की तरफ कुछ इस तरह से जाती है, तो वह आफ्टर रिफ्रैक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। अगर कोई रे ऑफ लाइट जो इंसिडेंट रे है उसकी डायरेक्शन एफ टू की तरफ है तो वह आफ्टर रिफ्रैक्शन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। अब रूल्स के बाद हम Convex लेंस के ray diagram ड्रॉ करेंगे फॉर्मेशन ऑफ इमेज के। इसके टोटल सिक्स केस है। पहला केस है व्हेन ऑब्जेक्ट at Infinity. जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है, कहने का मतलब ऑब्जेक्ट अनंत पर बहुत ज़्यादा दूर है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट अनंत पर है तो इसलिए ऑब्जेक्ट को नहीं दिखाएंगे कि ऑब्जेक्ट at Infinity है, बहुत ज़्यादा दूर है। हम केवल पैरेलल रे ऑफ लाइट जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल कुछ रे ऑफ लाइट ड्रॉ करेंगे और उसे आफ्टर रिफ्रैक्शन वो कहाँ पर मीट करेंगी, फोकस पर। हमने फर्स्ट रूल किया था अगर कोई भी ray of light principal axis के पैरेलल आती है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन वह फोकस पर मिलती है। तो इसी तरह से ये कुछ लाइन्स जो आई हैं इन सबको फोकस पर मिला देंगे और जहाँ पर ये सभी रे ऑफ लाइट मिलेंगी वहीं पर इमेज बनेगी। तो यह सभी लाइनें फोकस पर मिली हैं तो इमेज कहाँ पर बनी है, एट प्रिंसिपल फोकस। इसका साइज बहुत ज़्यादा छोटा है तो लिखेंगे हाईली डिमिनिश्ड, और यह ऑब्जेक्ट की दूसरी तरफ यानी कि राइट साइड पर बनी है तो लिखेंगे real and inverted. Second case करेंगे when object beyond two F one. तो टू एफ वन से थोड़ा परे यहाँ पर ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर लेते हैं और यहाँ पर, और अब फर्स्ट रूल वही कि जब कोई ray of light principal axis के पैरेलल आएगी तो फोकस में से पास होगी आफ्टर रिफ्रैक्शन। तो यहाँ पर हमने एक parallel ray of line draw की है प्रिंसिपल एक्सिस की, यानी कि रेड लाइन के, जो हमने प्रिंसिपल एक्सिस हमारी रेड लाइन है इसमें, और इसको हम आफ्टर रिफ्रैक्शन एफ टू में से पास करेंगे। तो ये हमने एफ टू में से पास कर दिया, ये हमारा फर्स्ट रूल हो गया। सेकंड हमने रे ड्रॉ करनी है ऑब्जेक्ट के हेड को ऑप्टिकल सेंटर से। हमने किया था अगर कोई ray of light optical centre में से पास होती है तो सीधा आगे की तरफ निकल जाती है। तो ऑब्जेक्ट के हेड को यानी कि एरो को और ओ को मिलाते हुए एक रे ऑफ लाइन हमने ड्रॉ की, आगे की तरफ ऐसे बढ़ा दिया। जहाँ पर ये दोनों रे ऑफ लाइट मिलेंगी वहीं पर इमेज बनेगी। तो यहाँ पर ये दोनों रे ऑफ लाइट मिल रही हैं तो यहाँ पर हम इमेज ड्रॉ कर देते हैं। अब हम इमेज की पोजीशन, साइज और नेचर के बारे में लिखते हैं। यह between F two and two F two के बीच में बनी है। इसका साइज अगर देखें तो ऑब्जेक्ट के साइज से छोटा है यानी कि डिमिनिश्ड, और यह ऑब्जेक्ट की दूसरी साइड पर बनी है तो इसे लिखेंगे रियल एंड इन्वर्टेड। इन्वर्टेड मतलब ये उल्टी बनी है।
तो नेक्स्ट केस करते हैं when object is at two F one. तो टू एफ वन पर यहाँ पर हम एक ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करेंगे। तो वही फर्स्ट रूल, अगर कोई प्रिंसिपल लाइन के पैरेलल रे ऑफ लाइट आती है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन एफ टू में से पास होगी। तो ऑब्जेक्ट के हेड से मिलाते हुए प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हमने एक लाइन ड्रॉ की और फिर इस पॉइंट को और एफ टू पॉइंट को मिलाते हुए यह बाहर निकाल दिया इस लाइन को, यानी कि आफ्टर रिफ्रैक्शन ये एफ टू में से पास हो गई। सेकंड रूल, ऑब्जेक्ट के हेड और ऑप्टिकल सेंटर पर स्केल रखकर इसको बढ़ाएंगे। ऑब्जेक्ट का हेड और ऑप्टिकल सेंटर पर स्केल रखा और लाइन को ड्रॉ किया और जहाँ पर ये लाइन आगे वाली लाइन से मिलेगी वहीं पर इमेज बनेगी। तो ये दोनों लाइनें जहाँ पर मिलती है तो इमेज कहाँ पर बन रही है, टू एफ टू पर हम देख सकते हैं। और अगर चेक करें तो इस इमेज की पोजीशन क्या है, टू एफ टू पर बनी है या ऑब्जेक्ट वाली साइड से दूसरी साइड पर बनी है, राइट साइड पर, तो लिखेंगे रियल एंड इन्वर्टेड क्योंकि ये उल्टी इमेज बनी है। अगर इसके साइज़ की बात करें तो सेम साइज़ एज ऑब्जेक्ट, इसका साइज़ उतना ही है जितना कि ऑब्जेक्ट का साइज़ है। अब नेक्स्ट केस करते हैं, object is between F one and two F one. तो इसके बीच में हमने ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर लिया है। तो फर्स्ट रूल वही, अगर कोई ray of light principal axis के पैरेलल आएगी तो ऑब्जेक्ट के हेड से प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल एक रे ड्रॉ करेंगे और आफ्टर रिफ्रैक्शन इसे एफ टू में से पास कर देंगे, जो कि फर्स्ट रूल है। सेकंड रूल, हम ऑब्जेक्ट के हेड और ऑप्टिकल सेंटर को मिलाते हुए एक रे ड्रॉ करेंगे और जहाँ पर ये दोनों रे आपस में मीट करेगी वहीं पर इमेज बनेगी। तो इसके बारे में लिख सकते हैं, इसकी पोजीशन के बारे में beyond 2f2, और यह राइट साइड पर बनी है, यानी कि रियल एंड इन्वर्टेड उल्टी बनी है। और इसका साइज़ कंपेयर करें तो लार्जर देन ऑब्जेक्ट, इसका जो साइज़ है वह ऑब्जेक्ट से बड़ा है। तो नेक्स्ट केस करते हैं when object is at F one. तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर दिया, तो अब आपको रूल याद हो गए होंगे, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रे ड्रॉ करनी है और उसे एफ टू में से पास कर देना है, कुछ इस तरह से। और सेकंड जो रे ऑफ लाइट है वो हम ऑब्जेक्ट के हेड और ऑप्टिकल सेंटर को मिलाते हुए पास करेंगे और जहाँ पर ये दोनों लाइन मिलेंगी वहीं पर इमेज बनेगी। लेकिन हम देखते हैं ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल हो गई हैं, इसलिए ये मिल नहीं सकती। तो जो इमेज बनेगी वो कहाँ पर बनेगी, at Infinity लिखेंगे इसके बारे में। इसकी पोजीशन के बारे में लिखें तो at Infinity बनेगी और यह रियल एंड इन्वर्टेड होगी और इसका साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा यानी कि हाईली इनलार्ज्ड साइज़ होगा इमेज का। अब नेक्स्ट केस करते हैं when object is between optical centre and F one. यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट को ड्रॉ किया between optical centre and F one. तो वही फर्स्ट रूल, पहले रे पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के और उसके बाद हम एफ टू में से इसको पास कर देंगे। और सेकंड क्या था रूल कि ऑब्जेक्ट के हेड और ऑप्टिकल सेंटर को मिलाते हैं, और जब हम ऑब्जेक्ट के हेड और ऑप्टिकल सेंटर को मिलाकर आगे की तरफ बढ़ाते हैं तो हम देखते हैं कि ये दोनों लाइनें आपस में दूर होती जा रही हैं, ये आगे मिल नहीं सकती। तो इसे इसलिए जहाँ पर दोनों रेज मिलेंगी वहीं पर इमेज बनेगी, तो इसको बैक मिलाना पड़ेगा, क्योंकि अगर उल्टी साइड में मिलाते हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में तो ये नज़दीक जा रही हैं। तो दोनों रे ऑफ लाइट को हम ऑपोजिट डॉटेड ड्रा करते हुए बैक मिलाएंगे, और जहाँ पर ये दोनों रेज आपस में मिल गई वहीं पर ये इमेज बनेगी। यहाँ पर इमेज बनी आप देख सकते हैं, और ये पहली केस है ऐसा पहला जिसमें इमेज सीधी बनी है। तो हम लिख सकते हैं बिहाइंड द ऑब्जेक्ट, इसकी पोजीशन के बारे में लिखें तो ये बिहाइंड द ऑब्जेक्ट बनी है, और या कह लो ऑब्जेक्ट वाली साइड पर ही बनी है इमेज बने तो लिखते हैं वर्चुअल एंड इरेक्ट, यानी कि यह वर्चुअल बनी है और इरेक्ट मतलब ये सीधी बनी है। और अगर इसके साइज़ के बारे में बात करें तो लार्जर देन ऑब्जेक्ट, इसका जो साइज़ है इमेज का ये ऑब्जेक्ट से बड़ा है। अब हम करेंगे ray diagram formation of image by concave lens. इसके टोटल टू केस है। पहला केस है when object at infinity, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है वो बहुत ज़्यादा दूर है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट को शो नहीं किया जाएगा, केवल parallel ray of light draw की जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के, और वो भी जो रूल के अकॉर्डिंग एफ वन में से गुजरती हुई दिखाई देगी। कैसे, हमने रूल कर चुके हैं, तो यहाँ पे ड्रॉ करके आपको दिखाते हैं।
तो यहाँ पर हमने ट्रेस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ड्रॉ की है और यहाँ पर हम ऑब्जेक्ट को शो नहीं कर रहे क्योंकि जो ऑब्जेक्ट है वह बहुत ज़्यादा दूर अनंत पर है और ये जो लाइंस आई हैं उन्हें हम फोकस से जाते हुए, फोकस से एफ वन से जाते हुए दिखाएंगे। अंदर की तरफ डॉटेड, लेफ्ट साइड डॉटेड और राइट साइड कंप्लीट लाइन। तो एक ये सेकंड लाइन ड्रॉ कर रहे हैं, ये भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ही ड्रॉ करनी होती है, ऑब्जेक्ट इसमें शो नहीं किया जाता। और रूल के अकॉर्डिंग ये जो पैरेलल लाइन होती है ये एफ वन से बाहर की तरफ जाती हुई दिखाई देती है।
ये दोनों रे ऑफ लाइट जो है ये एफ वन पर मीट कर रही हैं, तो यहीं पर इमेज बनेगी। तो इमेज के बारे में आप लिख सकते हैं at focus, यानी कि एट एफ वन, और यह ऑब्जेक्ट वाली साइड बनी है तो इसके बारे में लिखेंगे वर्चुअल एंड इरेक्ट, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट वाली साइड पर बनी है। अगर साइज़ की बात करें तो इसका साइज़ बहुत ज़्यादा छोटा है, हाईली डिमिनिश्ड, इसके साइज़ के बारे में लिखेंगे इमेज के।
सेकंड केस इसका करते हैं when object anywhere between optical centre and infinity. Object कहीं पर भी हो सकता है ऑप्टिकल सेंटर और, और इन्फिनिटी के बीच में, तो यहाँ पर हम ऑब्जेक्ट को ड्रॉ कर देते हैं। अब हमारा जो रूल है वो जब भी कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाती है Concave Lens के केस में तो उसे फिर कैसे ड्रॉ किया जाता है? आफ्टर रिफ्रैक्शन एफ वन से दिखाया जाता है। एफ वन और जहाँ पर वो रे पैरेलल मीट की है Concave Lens से, उस पॉइंट को मिलाएंगे और इसको अंदर तो dotted side, left side dotted और राइट साइड कंप्लीट रे को ड्रॉ करेंगे। ये हमारा फर्स्ट रूल हो गया। सेकंड रूल हमारा है कि अगर कोई ray of light optical centre से जाती है तो सीधा पास कर जाती है, तो ऑब्जेक्ट के हेड और ऑप्टिकल सेंटर को मिलाते हुए जो रे ऑफ लाइट है हम सीधी पास कर देंगे और जहाँ पर ये दोनों रे ऑफ लाइट मीट कर रही हैं वहाँ पर इमेज बनेगी। तो यहाँ पर यानी इस पॉइंट पर इमेज बनेगी, तो यहाँ पर इमेज ड्रॉ कर देते हैं। अब इस इमेज की पोजीशन की बात करें तो ये between optical centre and F one के बीच में बनी है और ये जो इमेज है ये ऑब्जेक्ट वाली साइड पर ही बनी है, तो लिखेंगे वर्चुअल एंड इरेक्ट, यानी कि इरेक्ट मतलब ये सीधी बनी है। अगर इसके साइज़ के बारे में बात करें तो इसका साइज़ जो है ऑब्जेक्ट के साइज़ से छोटा है, तो आप लिख सकते हैं डिमिनिश्ड या स्मॉल। इस वीडियो में हमने रे डायग्राम के सिक्स केस किए हैं Convex Lens के और टू केस किए हैं Concave Lens के। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.